स्वस्थ और लंबे जीवन के लिए बेहतर खान पान जरूरी है। कुछ खाने पीने की चीज़ें स्वाद में कड़वी होती हैं और अधिकतर लोग इसे खाना पसंद नहीं करते हैं, लेकिन जिस तरह दवाएं कड़वी होती हैं और बीमारियों का इलाज करती हैं, उसी तरह कड़वी खाने की चीज़ें स्वास्थ्य के लिए बहुत लाभदायक होती हैं और पौष्टिक गुणों से भरी होती हैं। इसलिए आज मैं कुछ ऐसी कड़वी चीज़ों के बारे में बताऊंगा जिनके सेवन से सेहत को दुरुस्त रखने में मदद मिलेगी। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नंबर एक, मेथी दाना। मेथी दाना स्वाद में इतना कड़वा होता है कि कच्चा खाना हर किसी के बस की बात नहीं होती है, लेकिन मेथी दाना स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। ये विटामिन, मिनरल और घुलनशील फाइबर से भरपूर होते हैं। इसके सेवन से कब्ज की समस्या दूर होती है और ब्लड में शुगर के लेवल को संतुलित रखता है। इसके अलावा मेथी दाना में कैलोरी की मात्रा कम होती है, जो वजन को नियंत्रित रखने में मदद करता है। नंबर दो, करेला। बच्चे हों या बड़े, सभी करेला का सेवन करने से दूर भागते हैं क्योंकि इसका स्वाद ही कड़वा होता है। हालांकि करेला खाने से कई फायदे होते हैं। इसमें vitamin A, vitamin C, fibre और एंटीऑक्सीडेंट पाए जाते हैं। करेला खाने से खून साफ होता है और इसमें एंटीबैक्टीरियल तत्व होते हैं जो इम्यून सिस्टम को बूस्ट करता है। इसके अलावा करेले में कैलोरीज की मात्रा कम होती है, इसलिए वजन को कम करने वाले लोग अपने डाइट में करेला जरूर शामिल करें। नंबर तीन, आप चाय कॉफ़ी की जगह ग्रीन टी का सेवन कर सकते हैं। ग्रीन टी पीने से शरीर को कई फायदे मिलते हैं। इसमें कैटेचिन और पॉलीफिनोल पाया जाता है, जिसकी वजह से इसका स्वाद प्राकृतिक रूप से कड़वा रहता है। ग्रीन टी पीने से वजन घटाने, पाचन तंत्र को बेहतर बनाने और इम्यून सिस्टम को मजबूत करने में मदद मिलती है। इसके अलावा ग्रीन टी में मौजूद पॉलीफेनोल कैंसर रोधी कोशिकाओं से लड़ने में मदद करता है। नंबर चार, नीम की पत्तियाँ। कड़वी चीज़ों की सूची में नीम की पत्तियाँ भी आती है। आयुर्वेद की माने तो सुबह खाली पेट नीम की पत्तियाँ खाने से इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। नीम एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरा होता है। सुबह खाली पेट नीम की पत्तियां चबाने से पाचन तंत्र बेहतर होता है और हमारा रोग प्रतिरोधक क्षमता पहले से ज़्यादा मजबूत हो जाता है। आप नीम की पत्तियों का काढ़ा बनाकर या इसे पीस कर भी उपयोग कर सकते हैं। नंबर पाँच, डार्क चॉकलेट। अगर आप डार्क चॉकलेट के शौकीन हैं तो आपको सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा कोकोआ वाला डार्क चॉकलेट खाना चाहिए। ऐसे चॉकलेट में कई सारे पोषक तत्व मौजूद होते हैं। इसके सेवन से हार्ट की सेहत दुरुस्त रहता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं जो स्किन सेल्स को डैमेज होने से बचाते हैं। इसके साथ ही डिप्रेशन को कम करने में मदद करते हैं।